नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। पटना नगर निगम मेयर पद और डिप्टी मेयर पद के लिए आज सुबह आठ बजे से ही जो वोटों की गिनती है वो जारी है। आपको बता दें कि पटना के एएन कॉलेज में वोटों की गिनती हो रही है। ऐसे में जो रुझान अभी सामने निकल कर आ रहे हैं उसमें से Sita Sahu पैंतालीस हजार नौ सौ तिरपन वोटों से आगे चल रही हैं। आपको बता दें कि Sita Sahu को अभी तक कुल एक लाख एक हजार सैंतीस वोट प्राप्त हुए हैं। आपको बता दें कि उनकी जीत जो है वो पक्की हो चुकी है, बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है। ऐसे में इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं कि पटना की एक बार फिर से Sita Sahu mayor बन चुकी है, बस जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है। आपको बता दें कि वो पैंतालीस हजार नौ सौ तिरपन वोटों से आगे चल रही है। अगर हम Afzal Imam की पत्नी डॉक्टर महजबी की बात करें तो उन्हें अभी तक कुल पचपन हजार चौरासी वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम विनीता बिट्टू सिंह की बात करें तो उन्हें तैतालीस हजार दो वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम माला सिन्हा की बात करें तो माला सिन्हा को चौदह हजार दो सौ छह वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम रजनी देवी की बात करें तो रजनी देवी को अट्ठाईस हजार चार सौ तैंतीस वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम सरिता नोपानी की बात करें तो नौ हजार तीन सौ सत्तर वोटों से लगभग सरिता नोपानी को वोट प्राप्त हुए हैं। ऐसे में Sita Sahu ने एक बार फिर से पटना का मेयर पद संभाल लिया है। आपको बता दें कि बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है और लगभग यह तय हो गया है कि पटना की मेयर एक बार फिर से Sita Sahu ही बनने जा रही है। आपको बता दें कि टोटल वोटों की गिनती अभी तक चार लाख पाँच सौ सत्ताईस वोटों की गिनती हो चुकी है, जिसमें से Sita Sahu को एक लाख एक हजार सैंतीस वोट प्राप्त हुए हैं और डॉक्टर महजबी को पचपन हजार चौरासी वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम डिप्टी मेयर की बात करें तो डिप्टी मेयर में रेशमी चंद्रवंशी की जीत जो है वो लगभग तय मानी जा रही है। आपको बता दें कि रेशमी चंद्रवंशी नौ हजार नौ सौ तिरपन वोटों से आगे चल रही है। उन्हें अभी तक कुल एक लाख सैतालीस हजार दो सौ सैतालीस वोट प्राप्त हुए हैं। अगर हम अंजना गांधी की बात करें तो उन्हें अभी तक एक लाख सैंतीस हजार दो सौ चौरानवे वोट प्राप्त हुए हैं। ऐसे में लगभग यह तय माना जा रहा है कि पटना की मेयर एक बार फिर से Sita Sahu बनने जा रही है और डिप्टी मेयर रेशमी चंद्रवंशी बनने जा रही है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।